भीश्रन आग में 40 की मौत की खबर है, 50 से ज़ादा लोग वहाँ पर गंभी रूप से खायल है भीश्रन आग में 40 की मौत की खबर, इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं 50 से ज़ादा लोग गंभी रूप से खायल है और ये तस्वीरे इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं exclusive तस्वीरे इस वक्त आप देख रहे हैं कुवेट से ये तस्वीरे कुवेट में भीशन आग लगने से आथसा हुआ है इस वक्त की बड़ी कबर हम आपको दिखा रहे हैं कुवायत में छे मंजिला ये इमारत है इसमें आग लगी है आग में 40 भार्तियों की मौत यहाँ पर हुई है छे मंजिला इमारत में आग लगी है भीशन आग लगने से आदसा हुआ है ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहा है अफराद तफरी वहाँ पर मची हुई है आग लगने से आदसा हुआ है बड़ी ख़बर इस वक्त आपको बता रहे है आग में 40 भार्तियों की वहाँ पर मौत हुई और बात्ची पर क्या इस्टिटी है किस वज़े से आग लगी है और कितनी कैजूल्टी अब तक हो चुकी है जी अनुपम भाई एक दुखद ख़बर है आज विल्डिंग में आग लगी है विल्डिंग में आग जो लगी है वो नीचे फ्लोर से लगी हुई है यह ऐसा टाइम था जहां पर सब लोग सो रहे थे यह अगली मॉनिंग का टाइम जो होता है यह ज्यादातर लोग का है मंगा फेरिया जहां पर ज्यादातर जो है वो अजने भी लोग रहते हैं जो फॉर्णर से आए हुए है वो राम करने वाले लोग का उठना बचना जो है वो मुश्किल नहीं था बड़ी तेजी से आख फैली है निउस निकल के आ रही है लगबग पचास से ज्यादा लोगों किद्यत हुई है और लगबग साट से सतर लोग अभी भी घायल है क्या यह सारे लोग वहाँ पास जो लोग मौजूद थे भारतिये हैं या कुवेट के ही निवासी हैं इनके बारे में कोई जानकारिया मिल पा रही है मौमद दली जी ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो रियासी विल्डिंग थी इसमें ज्यादा तर लोग 80% जो है ना इंडियन लोग रहते थे बाकी दूसरे कंट्री बंगला देश पाकिस्तान और दूसरी इसकी अपने देखा प्रत्यक दर्शी है आप कुछ लोगों से वहाँ पर बात हुई होगी क्या जानकारिया उन्हों ने दिया आपको क्या बताया क्या हुआ था वहाँ पर मैं मैं आपको बताना चाहता हूँ बड़ा ट्रेजिडिक मुवंट्ट था लोग जो है वो एक्चली वो जो झो देरेस वह सास्विटलस है उनको कैजूलिटीज उनको मुवंट करा रहे थे कि कोई एक हास्विटल में नहीं ले जा रहे थे को 15 फिपिल्स को दूसरी जग़ा पे 30 को दूसरी जग़ा पे इस से उनको जो एडा हो ले लेके भाग रहे थे काफी अफरातफरी का महोल था आप भी क्योंकि वखारती हैं और जाहर तर पर क्वायत में रहकार काम करते हैं तो ऐसे में जो और जो भारती है लो मूल के लोग वहाँ पर रहते हैं उनके लिए कोई मैसेज दिया को जाने रादर सोयका जी उन्होंने ततकाल नंबर भी जारी किया है और अपनी पूरी टीम को लगा दिया है इसके अलावा हमारे विदेश मंतिजे शंकर ने भी ट्विट किया है कि पूरी तरीके से मदद की जाएगी जो हुई है इंडियन नेशनल की जो भी अभी एडमिट हैं उनको पूरी हेल्प मिलेगी और हमारे जो एमबेस्डर साब हैं उनको पूरी तरीके से लिए हुए अपनी टीम के अंदर लोग फसे हुए है ना ने रिस्क्यू आपरेशन अल्मुश्ट पूरा हो गया है कि सब जो इमारत में आग लगती है और रेस्क्यू अपरेशन बहुत देरी सब्सक्राइब हो गई है निकलने का कोई यह चांस नहीं था कुछ लोग जंप कर रहे थे उपर से ही इस तरह से जब अफरा तफरी हुई है तब उसमें ज्यादा क्योजलिटीज हो गई है फिलाल कुईद गवर्मेंट की तरफ से क्या स्टेप्स उठाए गए है और जो भारतिये वहाँ पर थे उनके परिवार के लोगों तक संपर्क करने के लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं कुछ जानकारिया मिल पाईगे हैं अलिया आपको गवर्मेंट की तरफ से पूरी तरीके का ट्रीटमेंट जितना भी मैक्सिमम हो सकता है उन्होंने पूरी टीम जो है वो मौझूद है मोके पे जो लोग और मोझू रहे हैं कि भारतीय मूल के लोग वहाँ पर रहते उस बीडे तस तरह की जानकारिया मिल पाई हैं कुछ लोगों से आपकी बात हो पाई है परिवार के लोगों से कुछ बात चीत हो पाई है जह वहाँ पर मौखे पर थे नई अनपम जी मेरी बात नहीं हो पाई है killer है और बहुत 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 शुक्रिया मौतम्मद अल्या का अपका पिर एक बार फिर हमारे साथ बने हुए है उनके पास वहां की लाइफ किस तरीके की रहती है क्या सभी लोग सोई हुए रहते हैं अरली सूर रहे थे अचानक जब आग तेशने के बाद में फिर जो है लोग जो है वो उपर से जम करना स्टार्ट किये क्योंकि नीच आग जो ह की थी तो उसका में राकिए उनकी हालत भी कई है लोगों की गंभीर बताई जा रहे हैं जी यह यह इनको मूब किया गया है बहुत बहुत शुक्रिया मुर्मद अली सिद्गिया